दिन बैंक निफ्टी में कौन से ऑप्शन में बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बैंक निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो बैंक निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा मंडे के सेशन में मार्केट में एक अपसाइड का ओपनिंग दिखाया और ऊपर की साइड में जो रेजिस्टेंस लेवल था वो रेजिस्टेंस लेवल को मतलब 40,840 के लेवल को मार्केट ने टच करके वहाँ पर ही क्लोजिंग दे दिया है। तो कुछ पॉइंट के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। तो पॉइंट नंबर वन यहाँ पे जो आता है ये वो डेली चार्ट के एनालिसिस से ये निकल के आता है कि ऊपर की साइड पे जो रेजिस्टेंस है जहाँ से मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ था एग्जैक्टली उसी पॉइंट को टच करके मार्केट में ऊपर में क्लोजिंग दे दिया है। तो ऊपर की साइड में मार्केट में यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बजने की गुंजाइश पैदा हो चुकी है। सेकंड पॉइंट आपको ये कंसिडर करना पड़ेगा कि यहाँ पर जो कैंडल पैटर्न डेवलप हो चुका है ये कोई hanging man type candle pattern नहीं है, क्योंकि हैंगिंग मैन का क्राइटेरिया ये होता है कि नीचे की साइड का जो वीक है वो कम से कम दो गुना बड़ा होना चाहिए ऊपर के साइड के रियल बॉडी का। तो इसका कोई भी इंटरप्रिटेशन निकालने की कोशिश मत कीजिए। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी मेरे YOUTUBE के प्लेलिस्ट में वीडियो बना के डाला हुआ है, आप वहां पे जाके चेक करके देख सकते हो। थर्ड पॉइंट आपको ये कंसिडर करना पड़ेगा कि पिछले चार दिनों से अगर आप मार्केट को देखते हो तो चार ट्रेडिंग सेशन ने मार्केट ने 1500 प्लस पॉइंट का एक अपसाइड का मोमेंटम दिखाया हुआ है और इस अपसाइड के मोमेंटम में हम लोगों को रिट्रेसमेंट देखने को नहीं मिल चुका है। तो ये तीन चार पॉइंट को आपको कंसिडर करना पड़ेगा। तो ये रिट्रेसमेंट मार्केट में एक पेंडिंग है और ऊपर से मार्केट को एक फंडामेंटल ट्रिगर मिलने वाला है। अभी ये फंडामेंटल ट्रिगर कौन सा है कि आरबीआई की तरफ से अपना क्रेडिट पॉलिसी आने वाला है, मॉनिटरी कमेटी का मीटिंग अभी चल रहा है। तो ये जो क्रेडिट पॉलिसी आने वाला है यहाँ पे इंटरेस्ट रेट में किस तरीके का डिसीजन होता है, ये फंडामेंटल ट्रिगर आने वाला डिसीजन मोड मार्केट में दे देगा कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके अपसाइड के मोमेंटम को कंटिन्यू रखेगा या फिर इस रेजिस्टेंस जोन को रिस्पेक्ट करके दोबारा डाउन साइड का मोमेंटम दे देगा। ये प्योरली डिपेंड रहेगा कि आरबीआई का पॉलिसी कब आता है। इस थर्सडे जो एक्सपायरी होने वाला है ये थर्सडे वाला एक्सपायरी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस एक्सपायरी के दिन आपको आरबीआई का पॉलिसी भी देखने को मिलेगा। मतलब मॉर्निंग सेशन में हम लोगों को 10 बजे के बाद जो पॉलिसी आ जाएगा वो ट्रिगर की तरह काम करेगा और बढ़िया जैकपॉट का ट्रेड भी देखने को मिल सकता है। अभी कल के दिन क्या अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिलेगा ये समझने की कोशिश करते हैं। अगर मार्केट इसी जोन में कहीं पे ओपन होता है तो मार्केट इसी रेंज बाउंड जोन को कंटिन्यू रखेगा, क्योंकि बड़ा ट्रेड बड़ा प्लेयर जो है वो ट्रिगर के पहले कोई भी डिसीजन आने से पहले कोई बड़ा पोजीशन लेने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम दिखाई दे रही है। तो हम लोगों को 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाके देखना पड़ेगा कि कहाँ पे हम लोगों को डिसीजिव मोड आ सकता है। कल के मैंने आपको अपने फ्री वाले चैनल में यहाँ पर जो अपडेट दिया हुआ था वहाँ पर एक बताया हुआ था कि ये जो रेंज बाउंड जोन है इस रेंज बाउंड जोन को अगर मार्केट अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो ऊपर की साइड में नेक्स्ट टारगेट जो निकल के आ रहा है वो चालीस 40,840 के करीब का निकल के आ रहा है, क्योंकि ये डेली चार्ट के ऊपर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा था। मार्केट ने इस लेवल को ब्रेक करने के बाद बहुत टाइम यहाँ पर स्पेंड किया और फिर उसके बाद दोबारा एक रेक्टेंगल पैटर्न बनाया और इस रेक्टेंगल पैटर्न को ब्रेक करने के बाद अपना जो टारगेट का लेवल है, ये टारगेट के लेवल को यहाँ पर अचीव कर दिया है। अभी कल के दिन बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिलेगा? कल अगर मार्केट इसी जोन में ओपन हो जाता है तो मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड रहने की प्रोबेबिलिटी रहेगी, तो इस रेंज बाउंड जोन में हम लोग ट्रेड करना अवॉइड करेंगे। हमारे लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कब आ जाएगा? जब मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तो हमारे लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर डेवलप हो जाएगा। ये जो ट्रेंड लाइन मैंने आपके सामने ड्रॉ किया हुआ है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा। मार्केट इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेके ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी है, लेकिन इस सपोर्ट को अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग 40,800 का जो पुट है वो 40,800 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इस केस में हमारा जो स्टॉप लॉस निकल के आ जाएगा, यहाँ पर मार्केट जो भी कुछ स्विंग लो बनाएगा एज ए स्टॉप लॉस की तरह हम लोग यूज कर सकते हैं। और नीचे की साइड में 40,680 का जो लेवल आ रहा है ये हमारे लिए एज ए टारगेट लेवल निकल करके आ रहा है। मतलब यहाँ पे ऑलमोस्ट 140 पॉइंट का मोमेंटम हम लोगों को डाउन साइड में देखने को मिल सकता है। मार्केट अपसाइड को कब रिज्यूम कर सकता है? मार्केट में यहाँ पर जो रेंज बाउंड जोन डेवलप हो चुका है, इसी रेंज बाउंड जोन को मार्केट अगर कुछ टाइम के लिए और कंटिन्यू रखता है और फिर इस अपसाइड के लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ पे अपसाइड का मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी है। लेकिन एक बात याद रखिए कि मार्केट ने कंटिन्यूसली बहुत बढ़िया 1500 पॉइंट का अपसाइड का मोमेंटम दिया हुआ है और इस 1500 पॉइंट के मोमेंटम के बाद अभी मेरे लिए फ्रेश एंट्री लेना बड़े क्वांटिटी के साथ थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा। तो बाय का अपॉर्चुनिटी आएगा तो मैं यहाँ पे मेरा जितना भी क्वान्टिटी रहेगा उससे आधे क्वांटिटी के साथ मैं ट्रेड करना प्रेफर करूंगा। और मेरे लिए सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी कब आएगा? जब मार्केट इसको डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो मेरे लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी आएगा। जब मार्केट में हर कोई बोलता है कि मार्केट में अप ट्रेंड डेवलप हो चुका है, बॉटम फॉर्मेशन हो चुका है, तभी उसी टाइम के ऊपर अगर हम लोगों को कोई अच्छा खासा सेल का सिग्नल मिल जाता है तो उस सेल के सिग्नल में ट्रैपिंग अच्छे तरीके से हो जाता है और वहां पर ट्रैपिंग में एक अच्छा खासा बाइंग का अपॉर्चुनिटी पुट की साइड में डेवलप हो जाएगा, जो एक बड़ा जैकपॉट ट्रेड हम लोगों को दे सकता है। ऐसा कितनी बार आपके साथ हुआ है कि मार्केट में सभी लोग बाय बाय बोल रहे थे और आपको सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिला और उसमें अच्छा प्रॉफिट मिला? ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो बाकी लोगों को भी पता चलेगा कि ऐसे अपॉर्चुनिटीज कब डेवलप हो चुके थे। अभी निफ्टी का मैंने कल के वीडियो में आपको बता दिया है कि निफ्टी में जो रेंज बाउंड जोन डेवलप हो चुका है, इस रेंज बाउंड जोन में ऊपर की साइड में मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट करके अपसाइड के लेवल को ब्रेक करेगा 17,420 के, तभी हम लोगों को बाइंग का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। नीचे की साइड में फिलहाल के लिए यहाँ पे कोई बाइंग का अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। बैंकनिफ्टी में जो है वो क्लासिकल हैंगिंग मैन पैटर्न नहीं फॉर्मेशन हो चुका है, लेकिन निफ्टी में डेली चार्ट के ऊपर एक अच्छा खासा हैंगिंग मैन फॉर्मेशन हो चुका है। तो इसको किस तरीके से ट्रेड करना है ये भी हम लोगों को समझना पड़ेगा। डेली चार्ट के ऊपर अगर हम लोग जाते हैं तो डेली चार्ट में आपको बहुत सारी बातें यहाँ पर क्लियर हो जाएगी कि मार्केट ने एक अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंटम दिखाने के बाद ये हैंगिंग मैन हम लोगों को इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में आइदर यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट वाला दिन आ सकता है या फिर मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड रहने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बन के आ रही है।
और इस रेंज बाउंड की प्रोबेबिलिटी को हमारा आरबीआई का जो क्रेडिट पॉलिसी का ट्रिगर है ये भी सपोर्ट कर रहा है। प्लस अगर आप देखोगे तो ओपन इंटरेस्ट का डेटा कंपैरेटिवली कम जनरेट हुआ है, तो ये भी हमें इंडिकेट करता है कि बड़े प्लेयर बड़ा क्वांटिटी के साथ पोजीशन नहीं उठा रहे हैं। तो कल का दिन थोड़ा वेट एंड वॉच की मोड में रहना प्रेफर कीजिएगा। अगर कोई बेस्ट अपॉर्चुनिटी आएगा तो मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे मैंने डाला हुआ है। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलता है नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.